पूर्णमद पूर्णमिदम भक्ती संबाद पूर्णमिदम पूर्णमिदम भक्ती संबाद पूर्णमिदम भक्ती संबाद नमस्कार यहां को कारिकर में बहुत स्वागत है namaškार यह आप नेपाल में मतलब की वर्स시는 गम कम से Oshobaar आप आते हैं शॉलमें तो नेपाल की आप की भी मुझह घुम काई मतलब जान कारी है क्या कैसा लगता है मुझको नेपाल में बहुत अच्छा लगता है और इस्पृच्वल वर्ट की जो मैंने शुरुवात की थी वो नेपाल से ही थी भारत से नहीं की थी उन्हें इस वंठानवे में मैं पहली बार चितवन आया था सो रहा में वहां पर हमारा आश्रम है वहां पर मैं रहा पहली और इतने सारे में पाली मित्रों से मिला को उधी बहुत अच्छा लगा और मैं ये देखा कि नेपाल आव ज्यादा स इं भावुक एं हें घर्दयापूर हैं भारत के लोग की तुल्ना में या पश्चिम की तुल्नां में बहुत सार बरी आसानी से ध्यानस्थत हो बड़ी जी बहुते गए इंटलेक्चुल होते गए इतने ही जादे से भक्ति भाव से दूर हो गए तो नेपाल में मैंने पाया कि यहां के लोग भक्ति भावना में ध्यानसादना में बड़ी सरलता से डूप सकते हैं और तब मुझे बड़ा अच्छा लगा और जिनमेत्रि से लुप अच्छा साल यहीं रहे दो हजार चार के बाद फिर भारत गए बावस जहां से और अनने जगे जाते रहते थे जाम गया और दूसरे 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 श्यूम गया और नेपाल से अमारा विसस लगाव हो गया और तब से हम करीब-करी भर छ्य महीने में एक वार तो इसका कोई कारण बजा था कि असे ही यह संजोग हुआ अस्तित्य की मरजी कहें प्रभू की मुझे तो कुछ पता नहीं था यहां के बारे में अचानक एक दिन सौमी अम भारती नाम के एक मित्र थे जो चित्वन में एक ध्यान के नरे चलाते थे उनका फोन आया मेरे पास मैं उनको नहीं जानता था वह भी मुझे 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 उनकारी नहीं पूछे उत तीन मिन बाद हमारे गारी पहुंच गए उनका हमें आपको लेने ही आया ह और हमारे साथ चलिये, मैं आया हमको बहुत अच्छा लगा और हमने डिसाइट किया कि हम कुछ साल यहीं रहेंगे जैसे कि नेपाल में बहुत सारे पवित्र पॉराणिक मठ मंदिर भी है पस्पधिनाथ मुक्तिनाथ ऐसी जगह आपने कहीं बिजट किया है मुझे ट्रडिशनल धार्मिक स्थलों में कोई रुची नहीं है उस प्रकार के क्रिया कांड मुझे अच्छे नहीं लगते नाहीं मुझे कोई धार्म सास्त्रों में कुछ रसे मुझे सिधा सिधा ओशों से अपनी भीतर दूबने की कला सिखी है वो ध्यान कहें, मेडिटेशन कहें, भक्ति कहें, जो भी कहें वो अपनी भीतर दूबना है असली तिर्थ स्थान अपनी भीतर है हमारा शरीर ही एक मंदिर है इसके भीतर स्वयं परमात्मा बे राजमान है इसलिए में बाहर कहीं कोई मंदिर मस्जिश चर्च कभी नहीं जाता है बच्पन से कभी नहीं गया और अपनी भीतर ही मैंने पाया कि शांती का आनंद का परम खजाना मिल गया फिर कहां जाना किसको खोजना इसको हम खोज रहते हैं वो अपने ही भीतर मौचूद है जैसे कि औसो धरम बोलते हैं कोई औसो ऑसो सिधानत बोलते हैं इसको यसको बास खबिकता एस मतलब कैसे समझना चाहिए औसो धरम χ appelle गयान नहीं कि द कि जानत गयान इसकी केटेगरी में और और में और तियन की काला सिखाते हैं पूरा सम्कून जीवन सिर्फ अध्यात में ही नहीं, बांकि सब कुछ के बारे में भी हमें समझाते हैं कि कैसे अच्छे से जीना, कैसे सत्यम शिवं सुंदरम फलेत हो, कैसे जीवन में सचित आनंद घटेत हो, इसकी कला हमें सिखाते हैं, आट अफ लिविंग, वे हमें कोई सिध्धान्त नहीं दे उसको पाया, तो वाई हमारा ही अपना सच बन गया, उनकी कही बात का सवाल नहीं है, इसलिए ओशो कोई सिष्च नहीं है, ओशो को प्रेम करने वाले हम कह सकते हैं कि, आपको कोई फालो कर सके उसको, वे केवल समझाते हैं, जैसे वे ज्यानिक है कोई, उसने प्रकरती का क कोई नियम खो जा, तो वो समझाता है, प्रियोग करके बताता है, हमको कोई अंदविस्वास नहीं करना पड़ता, हमें इस्रद्धा भरोसा नहीं करना पड़ता, हम खुद वे प्रियोग करके देखते हैं, एक्सपरिमेंट करते हैं, और हम पातें की वैसे ही है, तो हम उस और निए पातक है, गाहस के अ संग्तर नहीं है guys lord, oursensатff! आपना हो गया खोम, सँ धालओर नहीं नहीं है नहीं सुम्यााThat´ भाखती भावना में सांपः करें नहीं से अपना सच द aç, यो और किसी का follower नहीं था तो इस प्रकार से ओश्व को हम सिध्धान्त, मत, ज्यान, संपरदाय, धर्म, फिलासफी इस काटेगरी में नहीं रख सकते हैं। जिसके आप लोग के फैमिली में, मतलब भाई वेहन में दस लोग थे ऐसा सुना है मैंने तो उसमें बड़े सबसे बड़े उसो थे हैं। और आप नव नंबर के हैं से मैंने सुना हैं। तो बच्पन से उनका सुभाव जैसे कि जानना चाहते हैं कि वह किस टाइब के थे और उनको ये सब्जे उपलब दिया कैसे प्राप्त होई। मेरे उर उनके उर में तो 24 साल का डिफरेंज है। तो जब मैं बड़ा हुआ समझो आट-दस साल का थोड़ी समझ आई। मतलब गुरु टाइब के लिटर टाइब के हो चुके थे हैं कि वह लेड़ी हो चुके थे एककैस वर्स की अवस्था में उनको परम ज्यान प्राप्त हुआ था जिसको एलाइटन्मेंट कहते हैं उसके बाद लोगों को सिखाने लगे थे प्रवचन देने लगे थे बताने को आदा रहे हैं तो मुझे अपने बच्छपन की वह ही इसमरन है उनका, तो मैंने उन नको भाई के रोप में नहीं जाना मैंना हमेशाी पाaitा कि मैं उनको सुन रहा हूँ, सीख रहा हूँ, समझ रहा हूँ वो निरदेश दे रहे हैं, मैं ध्यान में ढूब रहा हूँ मैंने अपने आपको एक सिश्च रूप में ही जाना और उनको गुरू रूप में ही देखा, एज डिफरेंस बहुत ज्यादा था, लेकिन हमारे अन्य बड़े भाई बहन हैं, माता पिता हैं, जोनों ने उनको छोटी उमर में जाना, वे लोग कहते हैं कि वे बच्पन से ही ब बच्पन से ही बहुत विलक्षन थे, उनके जो टीचर्स थे, स्कूल में वही जानते हैं कि कितने विलक्षन थे, तो सत्त की खोज उनके अंदर बहुत गहरी थी, हर चीज की सचाई जानना चाहते हैं खुद, दूसरों से सुनके समझ के पढ़ लिखके नहीं, उनको खोज करना चाहते हैं, ऐसी उनकी प्रवत्ती हम एसा बच्पन से रहे, जिसे हम लोग सुनते हैं कि वही न जो भी गुरू, वी spiritual leader हुए है, उन लोग ने ध्यान किया है, साधना किया है, उनके भी कोई गुरू है, ऐसा सुना है, तो उनका, जिसे ये spiritual मतलब कब से शुरू हुआ वहां ने कोई साधना ध्यान किया कि ऐसे ही ब्रह्मान्द से ही अथवार कैसे ही इसमें कैसे आगे बढ़े हो दो बातें बताना चाहूँगा जो पोछ ने स्वेम बताया है कि वह अपने पिछले जनम में भी साधना कर रहे थे ध्यान कर रहे थे और आखरी समय में वह कोई 21 दिन का ध्यान प्रेयोग कर रहे थे अनुस्थान कर रहे थे और उमिठी की 21 दिन पूरा हो जाने पर उनको ब्रह्मयान हासिल हो जाएगा लेकिन तीन दिन पहले ही उनकी हत्या कर दी किसी में तो अंतिम तीन दिन शेष रह गए थे पिछले जनम की कहानी है उस सम उनकी करने में लगे एक एक दिन के लिए साथ साथ साल तो साधना करते रहे ध्यान करते रहे दूसरी बात आपने पूछी है कि उनके कौन गुरू थे ऐसा समझें कि उनका कोई एक विसेश यक्ति गुरू नहीं था पूरा जीवन ही गुरू हर घटना से उन्होंने कुछ सीखा जो भी उनको मिला उससे उन्होंने कुछ सीखा तो हम ऐसा नहीं कह सकते कि फलाँ फलाँ गुरू के वो शिष्ष्य हैं जो भी करांतिकारी गुरू होते हैं बड़े बड़े स्पिच्वल लीडर होते हैं अक्सर आप देखेंगे उनका स्वयम का कोई गुरू नहीं होता उ अगवान बुद्ध का कोई गुरू नहीं था गुरू नानक देव जी गुरू की महिमा ज़नूर गाते पर कहीं उन अपने गुरू का नाम नहीं लिया कौन हो उनका गुरू उनसे श्वयम सिक्धर्म की शुरूवात हुई तो कुछ लोग होते हैं कुरांतिकारी जिनसे ए हो जाता है तो उनका तो कोई विशेष गुरू नहीं होता लेकिन वो लाखन लोगों के लिए अच्छे गुरू बन जाते हैं इसका ठीक उल्टा जो दूसरे का मार्ग दरशन लेकर चलता है उसकी नालेज बहुत लिमिटेड होती है उसको तो बना बनाया रास्ता मिल गया उ इसनली dip के लिए सुएम अच्छा शिष्ष्ष बन गया उनकों रहना रास्ता नाया बनाया रहन ऐसकी एक अच्छा गुरू नहीं बन सकता जो अच्छा शिष्ष बन जाएगा पूढ़ नहीं सकता और जो गुरू बहुत ऑच्छा बनते है उक अभी शिष्ष नहींний थे क वो कभी अच्छे बड़े बुरु नहीं बन सकते हैं जैसे कि हम लोग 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 ने भी सुना है कि जैसे साधना करते करते हैं जिसके मतलब वो चला लाता है संसार से तो अगले जना में फिर उसको वही साधना मिलती है जी ता इसको सच ही है यह बात जैसे कि एक बार जब ब्रह्मियान हो गया और जब जब शरीर चूटा तो बहएवरत्टी ब्रह्मि में लीन हो गया फिर उसका वापस लोटना नहीं होता अगर उसको कुछ कमी रह गई है जैसे उसको के पिछले जनम में तीन दिन की कमी रह गई थी तो उनको एक जनम लेने का और मौका मिला लेकिन जब ब्रह्मिय में लीन हो गया पूरी तरह से तो फिर वापस लोटना नहीं फिर आवगमन से मुक्ती हो गयी मुक्छ हो गया उ उसने तो सद्ध को पालिया लक्ष को पालिया जब मंझिल को पालिया तो फिर मार्की कोई जरूवत नहीं रही ऐसे व्यक्ति जादा से जादा एक जनम और ले सकते हैं करुन अवश्य दूसरों को से खाने के उद्देश से लेकिन जरूरी नहीं है कि जनम लें हो सकता है ल जो इसको लालत स्था कि में इतना धन का माल हूं इतनी ऐस्परतिष्ठा पालूं फ़ला मंत्री पत्पे पहुंग जाओं को इछा कामना है वो उसकी अधूरी रह गई तो इसको पूरी करने के लिए उसको फिर प्रकरती मौका देगी तुम फिर जनम लो अपनी कामना पू लेकिन फिर भी एक चोटी चांस रहती है कि करुणा वश दूसरों को बताने के लिए इस खाने के लिए वो एक बार आसकता है किरपा करने के लिए यह जैसे कि यह ओशो ओशो बोलते हैं इसका अतातपर है क्या है थास में ओशो एक नहीं आशब है इसका निर्माणस्वाय पहले उनको हम लोग आचारी रजनीश कहते थे, जब वो प्रोफेसर थे हिंदी में प्रोफेसर को आचारी बुनते हैं, फिर जब उनके बहुत भक्त हो गए, तो उनको भगवान पोकारने लगे, फिर उनों अपना नाम एक बार चेंज किया था, भगवान गौतम बुद्ध कि आत्मा उन में प्रवेश की, खरीब एक सब्ता है बुद्ध उनके भीतर रहे था, उनों अपना नाम बदल के बुद्ध से जोड दिया था, फिर एक सब्ता है बाद उनोंने नाम चेंज कर लिया फिर, और तब एक नया शब्द उनोंने उप्योग किया, ओशो, ये अधितो नदी नहीं हो चेंज, वो तो समुद्र ही हो गई, इसके पहले उसका नाम था, उगंगा थी, कि अमना थी, कि ब्रह्म पुत्र थी, कि नारायनी थी, उसका कोई नाम था, उसका एक उद्गम था, मूल शरोत था, उसके दो थेठ थे, किनारे थे, लंबा यात्राप अबने भी एक वचन कहा है, हेरत हेरत हे सखी, रहा कवीर हेराय, बून्द समानी समुद में सो कथेरी जाये, कहते हैं, खोषते खोषते कवीर सोयम ही खो गया, जैसे कोई बून समुदर में गिर गई, अब बून तो नहीं बची, अब उसको कहा खोजेंगे, जिसको खोज अब बून न बची, ठीक ऐसा ही कुछ होता है, जब भगवान मिल जाता है, तो भक्त समाप्त हो जाता है, भक्त नहीं बचता, अद्वयत, ड्वयत नहीं रहता है, डुवालिटी नहीं बचते, ठीक ऐसे ही जब यह सरीर छूटता है किसी बुद्ध पुरुष का, तो उसक नाम पोशो, तो यह एक नया शब्द उन्होंने गढ़ा, जैसे कि आत्मा परमात्मा की बाते कितने लोग नहीं मानते हैं, मानने वाले भी हैं, तो इसके बारे में आप क्या बोलना सहेंगे, मेरी दृष्टी में वो जो मानने वाले हैं, आस्तिक और जो नहीं मानने वाले नास्तिक हैं, इनमें कुछ ज़्यादा बेद नहीं हैं, दोनों अंद्विस्वासी हैं, ब्लाइंड बिलीवर्स, बच्पन से किसी ने सुना था कि आत्मा परमात्मा होते हैं, उसके परिवार में, आसपास के माहुल में, वो मानने लगा, एक व्यक्ती सोव्यत रोस में प जिसने भारत नेपाल में पैदा हुआ तो जिसने सुना था इश्वर है, यह भी सुना आई बात है, यह अपना अनुभाव नहीं है, तो आस्तिक और नास्तिक दोनों ही अंद्विस्वासी हैं, एक इश्वर के होने में विस्वास करता है, एक इश्वर के ना होने में विस तो मैं बताओंगा क्या conclusion है, पहले समय कैसे कहूं, तो एक सच्चा व्यक्ति जो सत्ती की खोज में है, वो आत्मा परमात्मा को ना तो मानेगा, सुष्कार करेगा और ना ही इंकार करेगा, वो कहेगा मैं अज्यानी हूं, मैं कैसे कहूं, मुझे खोजबीन करने तो एक वैज्यानिक चिंतन मनन वाली उसकी द्रष्टी होगी, scientific thinking, एक वैज्यानिक कुछ मान के नहीं चलता, वो प्रयोग करता है, कई-कई प्रयोग करता है, कई प्रयोग सफल हो जाते हैं, कोई प्रयोग सफोल हो आता है, अंत में निश्कर्स कंक्लूजन हात में आता है, कि मैं अपने भीतर डूबा, मैंने अपने भीतर पाया कि एक शुन्यता है, there is nothingness, सम्मानता है मारे मन में जो धालना वच्पन से बैठी थी कि आत्मा गर्मात्मा जैसे हम उसके दर्षन हो जाएंगे, कुछ ऐसी चीज नहीं, ऐसा कुछ भी भीतर नहीं दिखेगा, कोई मोती दिखेगा, मतलब कोई ऐसा कुछ चीज दिख जाएगा, कलर बोलते हैं, बहुत सारे बाते हैं इसकी बार उस बिछे, भीतर एक प्रकाश है, जोती नहीं कहूंगा, क्योंगी जोती में तो एक शेफ होता है, निराकार प्रकाश, आलोक जिसको हम कहें, उसका कोई उद्गम भी नहीं है, तो भीतर एक आकाश जैसा है, वास्ट नथिंगनेस, शुन, वह शुन प्रकाशित है, तो ऐसा नहीं कि इश्वर का कोई रूप और रंग नजर आएगा, लेकिन वह शुन प्रकाशित है, बड़ा सुक्ष्व, चांदनी जैसी रोशनी है उसकी, हली किसी चां प्रकाश है, ऑंकार है, यह महाद्वनी वहाँ गूझ रही है, जैसे कोई हमिंग साउंड हो रही हो, भौरे गुंजार कर रहे हो, जैसे ब्रामरी प्रणायाम में करते हैं, वैसे द्वनी अपने भीतर हो रही है, यह मिलते हैं, भगवान नाम का कोई व्यक्ति नहीं मिलता कोई आत्मा दिखाई नहीं देती, अगर हम चाहें तो इस अनुभव को ही हम कह सकते हैं self-realization, आत्मा ग्यान हो गया, आत्मा अनुभव हो गया, आत्मा साक्षाटकार, हाँ, मैंने अपने भीतर का प्रकाश, अपने भीतर का ओंकार, अपने भीतर की छेतना को जाना, वहाँ बस नितांत आप अकेले ही है, तो हम यह कह सकते हैं, आहम ब्रह्मास्मी जैसा, या तो हम कहें कि मैं वहाँ नहीं हूँ, ब्रह्म नहीं हूँ, या कहें ब्रह्म नहीं है, मैं ही मैं हूँ, या हम कहें कि यह दोनों शब्द ही हटा देते हैं, जैसे बगवान बुद्ध तो अनुभूल जाना तो जा सकता है बड़ी आसानी से शान्त हो कर ध्यान में डूपकर लेकिन उसको एक्सप्रेस करने का उपाय नहीं है मैं जो भी कहूंगा उसनो भूल चुख हो जाएगी गलती हो जाएगी जो जाना है वो कुछ और है जो मैं बता रहा हूं बहुत कम पड़ाई तो यह कैसे मिल सकता है लेकिन यह जिसको मिल गया उसका कैसा बहेवियर होता है मुक्षप्राप्ति के अवस्ता कैसी होती है बहेवियर के बारे में नहीं जाऊंगा क्योंकि आदुनिक मन वज्ञानिक जो है जो है जो अपने आपको वैभारवादी कहते है वेवेरिलिस्ट वो लोगों के वैभार को देखकर परकते हैं और अनुमान लगाते हैं कि इसक क्योंकि आपकेट कर सकते हैं यही से पाखंड की सुरुवात होती है जो हम पूस्ते की ब्रह्मियानी के क्या लक्षण है कैसे पता चलेगा उसका वैभार उसका आचरन कैसे होगा अब यहीं से एक मुश्किल खड़ी होती है जैसे हमने परिभासा की कोई ना कोई ना तक कर करने वाला आदमी वैसा पाखंडी वैभार करने लगेगा तो बहता है हम इस जनजाल में ना फस है उसकी बात हो जाने है इससे जूटा जूटा पाखंड होगा बेईमानी होगी जूट आ जाएगा हम आई दिन सुनते हैं बड़े-बड़े सादू सन्या सी जूटे सावित हो गया पाखंडी निकल गया साल और साल से वह एक एक्टिंग कर रहे थे नातक कर रहे थे क्योंकि वह ऐसा करने सुनको सम्मान मिल रहा था इज़्जत मिल रही थी इसलिए मैं इस बात में बिल्कुल नहीं जाना चाहता कि ब्रह्मिजानी का आचरन कैसा होता है हर ब्रह्मिजानी का आचरन भिन्न होता है क्या भगवान राम किसी के जैसे थे क्या उन्होंने किसी की नकल की नहीं वो बिल्कुल यूनिक थे भगवान कृष्णा आए, क्या वो राम जैसे थे, बिल्कुल नहीं थे, 100% नहीं थे, He was totally different, भगवान महावीर आए, और अलग, बुद्धा आए, सो प्रतिसत अलग, गुर्णानत दिव जी आए, कि राम कृष्णा परमहंस आए, सब अलग-अलग, हम अतीत उठा के देखें, क्या दो ब्रम्वियानी एक से हुए आज तक करें, तो आगे भी नहीं हो सकते, तो हम जो परिभासा बनाएंगे, आचरन की, वैभार की, काउंठ करको बनाएंगे, जएसा कभी नहीं हो दो बैसा तो कभी नहीं होगा दो वारा, क्या इसी है हाज़त मुहमत जीसे हैं? कि आप उनको दयालू कहेंगे, करुनावान कहेंगे, नहीं कह सकते हैं, नहीं कह सकते हैं, भगवान गुद्ध के उपर आप लागु कर सकते हैं, लेकिन राम के उपर लागु कर सकते हैं, लेकिन राम के उपर लागु नहीं होते हैं, लेकिन राम के उपर लागु नहीं होते सिख्खों के गुरु साहवान हुए है जनोंने तलवारे उठाई और युद्ध लड़े उन पर तलागू नहीं होती तो कहां समग्रमें इसको कैसे समझ सकते हैं तो हम बाहर से समझने की कोशिश क्यों कर रहे हैं मेरा सावाल यह है हम पहला सवाल आपके ठीक जो आपने पूछा कि इसको हम कैसे पाएं यहां तक ठीक है लेकिन उसका आचरा मो बैभार कैसा होगा मेरा जिग्या सा क्या था कि कैसे पहचान पाएंगी कि यह साथ्छा मतलब यह मुक्षप्राप्त गुरु हैं हम इनके सरण में जाएं इनसे ज्यान प्राप्त गरें हम लोग भी ऐसा ही हो जाएंगे इसके पहचान कैसी है ऐसी पहचान नहीं हो सकती इसकी कोई definition नहीं हो सकती तो मैं पहले आपके पहले सवाल का जवाब देदूं कैसे वहां तक पहुँचें आभागमन से मुक्ति तक दो रास्ते हैं एक रास्ता है meditation का ध्यान का और एक रास्ता है भक्ति का devotion का अधिकांस इस्त्रियों के लिए devotion वाला मार्ग ज्यादा सुगम है अधिकांस पुरशों के लिए meditation वाला मार्ग ज्यादा सरल है इसके कुछ exception हो सकते हैं एक मीरा का मार्ग है एक महावीर का कोप सजग और जागरूक हो जाएं. कि हमारे भीतर के विचार भी बंद हो जाएं. भीतर कुछ भी ना रहें. कोई धारणा नहीं, कोई फिलासफी नहीं, कोई सोच बचार नहीं, कोई भावना नहीं. केवल शुद्ध चेतना, pure consciousness. कोई कलपना नहीं कोई चिंतन नहीं कोई कलपना भी नहीं कोई अतीत भी नहीं नो पास्ट नो फ्यूचर वर्तवान का यहच्छन परिपून सजक्ता से ओत्परोत फुली कांसस इस वेरी मुमेंट तो एक मार्गी यह है इससे भी हम मुक्त हो जाते हैं दूसरा मार्ग भक्ति का डेवोशन का सरेंडर का स्रद्धा का जिसमें हम सुरुवात कर सकते हैं किसी गुरू से उसके प्रतिशरण में जाके हम सुरुवात कर सकते हैं किसी इष्ट देवता से भजन कीर्तन नर्तन गायन उच्छव वहां से हम सुरुवात कर सकते हैं यह बादा भक्ति, नेक्स श्टेप, उस नेक्स श्टेप में हम वहीं पहुच जाते हैं, जहां ध्यानी पहुचता है, फिर वहां गौनी भक्ति भी छूट जाती है, भजन की तन भी छूट जाता है, वह हमारी तथा कतित, स्रद्धा, उपासना, पूजा पाठ, उक्रिया कांड मेरी तब्भी महत्वीन हो जाते हैं, हम एक दूसरी जगह पहुच जाते हैं, जहां सिदा सिदा हम प्रभू में भिलीन हो जाते हैं, अब कोन करेगा भक्ति, कोन करेगा पूजा पाठ, हमने स्वयम ही जान दिया कि हम वही हैं, जिसको हम खोज रहे थे, उद्वन्द खतम ह भक्त और भगवान का दुए भी खतम हो गया, तो मेडिटेशन के द्वारा भी हम भही पहुंच सकते हैं और डिवोशन के द्वारा भी पहुंच सकते हैं, ये दो बड़े मार्ग हैं, तो दुनिया में आधे इस्त्री हैं, आधी पुरोष हैं, तो करीब-करीब दोनों अब दूसरे सवाल पर मैं पुनाय आता हूं, आपने पूचा है कि हम कैसे पहचानेंगे कि हम इनके प्रतिसमरपन करें कि ये ब्रह्मिगानी हैं, क्योंकि नारापंथ जगत में निज निज गुडगावे, अपने अपने गुडगाई ही गाते हैं लोग, तो इसमें कैसे सरवसाधरन लोग कैसे पहचान पाएं, क्योंकि भटकना बंध हो जाएं, वो डायरे की अच्छे मारगदरसक के मतलब सामी पहुंचा है, मेरा ये मतलब भी जिग्यासा है, जिस व्यक्ति को परमातना की खोज है, सक्ति की खोज है, उसको निकलना होगा, खोज बीन कनने हो बहुत गूरूों के पास जाना होगा, परखना होगा, देखना होगा, और वो जो कह रहे हैं, वो करके देखना होगा, तुम्हें बाहर के कोई लंग्छण नहीं बता रहा है ... यह समय लगेगा, भटकन भी होगा, ढोका डड़ी भी होगा, सब कुछ होगा, लेकिन इस पहचानना होगा इसको यसा समझे स्रध्धा को यह समारपण भाव गूरू के प्रति शिस्यभावना जोत्पन होती है यसे साधरन जगत में प्रेम होता है तो ऐसे कोई परिभासा तो नहीं है की प्रेमी का कैसी होने चाहिए, प्रेमी कैसा होना चाहिए, कोई उनकी उम्र हो गई, एक सकसे मैचॉर्टी आ गई, और खोज भीन सुरू हो गई अपने योग्य सांथी के, निश्यतरूप से खुब धोखा धड़ी भी होगी, कई जगा भटकना होगा, कई जगा धोखा मिलेगा, पूरी तरह से कई बार दिन टूटेगा, ये भी होगा, ये एडिमेड नक्सा नहीं मिल सकता, कि ऐसा ऐसा करने से ऐसा हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा, और जब हमको वह विक्ति मिल जाता है, तो अचानक हमारे हिर्दे में एक भावना उठती है, something unknown possesses, कोई अज्यात शक्ति हमको घेर लेती है, और दोनों को पता लग जाता है कि एक घटित हो गया, इसको हम किसी गुणा भाग में हिसाब किताब में नहीं बिठा सकते की कैसे होगा, आस तक कोई नहीं कर पाया, ठीक इसी प्रकार, कौन गुरू, कौन शिष्र, बड़ी खोजबीन करनी होगी, बटकन होगी, समय भी खराब होगा, सब कुछ होगा, लेकिन आसा करते करते करते, कभी ऐसा होगा कि अचानक किसी से मिलने पर, something will click in your heart, जैसे साधरन जगत में प्रेमुत्पन होता है, ऐसे ही आभध्यात्मे करूप से स्रध्धा पैदा हो जाती है, और तो हमें पता होता है कि मिल गया वाए व्यक्ति, जिसके चर्णों में हमें जुक भंट जाना है, हम को मिट जाना है और खोता है, वो आठना होता है, लेकिन हम खोजिण करेंगे तो ही होगा अचानक वाली घठना भी थो इसलिए मैं कोई प्रमान नहीं देता कि pretending रव्यानी कैसा होता है, मैं कहता हूँ तुम, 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 मतलब आपको अ छोगने के नहिंग देनाह्ते, तुम अज्छा ले रहे हैं। हम कौ लोगती है? हुम अज्ञनि हैं wicked इस शोगती आधे ही? लिकिन वो ज़ो जिए जिए करे रहा है। वो जो रास्ता वता रहा है ध्यान का भक्ति का उसको मैं करूं। उसके करने से अगर अच्छा परिणाम आता है, इसका मतलब व्यक्ति सही कह रहा है, यदि उसको करने से अच्छा परिणाम नहीं आता, इसका मतलब व्यक्ति कह रहा है, मैं वहां से हट जाओं, मेरे लिए व्यक्ति नहीं है, ये भी नहीं कि वह व्यक्ति गलत है, मैं अपना अगर मीरा भाई जैसी भक्त भगवान महावीर के पास पहट जाती खोश्बिन करते हैं, उसको तो अच्छा नहीं लगता कुछ, उसको तो किसी और की तलाश है, वह भगवान महावीर तो नहीं है, उनका मार को भी पुल एकांत का, मौन का, शांती का, चुपी का मार है, कहां मीरा भाई नास्ती गाती, खंजली बजाती हुई, बजन गाती हुई, साथ स्रंगार के हुए, महावीर तो को जचेंगे ही नहीं, ये कभी गुरु शिष्या नहीं हो सकते हैं, उसका मार कुछ और होगा, वो कृष्ण की खोज में है, उसको कृष्ण जैसे वेक्ती ही उसक आपना ही नहीं चाहिए, कौन ग्यानी है, कौन नहीं है, हम खोज में करें, और वो जो कह रहे हैं, हम उसका प्रयोग करें, हम साधना करने को तैयार हो जाएं, अगर साधना से अच्छे परिणाम आते हैं, हमको शांती मिलती है, आनन्द मिलता है, हमारा एहिंकार गलता है, तो हम जाने कि हम जहां पर है, ठीक जगे है, हम वहीं पर चलते तले हैं, जब हमको लगे कि रुकावट आ गई है, कुछ बात आगे नहीं बढ़ रही, तो हम और खुछ भीन करें, हो सकता है, जहां तक वो सिखाते थे, उन्हों सिखा दिया, एक बच्चा स्कूल जाता है, प्राइमरी स्कूल में, फिर पांच क्लास पढ़ गया, फिर वहीं तो नहीं रुकता, दूसरे सिख्चा है, मेडिल स्कूल जाएगा, हाई स्कूल जाएगा, कालिग जाएगा, इनुर्ण सिट्री जाएगा, पोस्ट ग्रेजूशन करेगा, हो सकता आगे पीच्दी करें, तो बार बार बदलेंगे, हम जिद्ध तो नहीं करते की सी टीचर का मतलब नौलेज जो गें किया हूँ, हम जो लाइन चुनें, हमको वैसा टीचर मिल जाएगा, ठीक, ऐसे ही अध्यात्म में है, हमें एक जगा रुकना भी नहीं चाहिए, हमको जो भी गुरु मिले हैं, हम नहीं निर्भर होगा, हमारी रुची रुझान क्या है, हमारा मार्ग कौन सा है, हम क्या चाहते हैं, हम क्या चाहते हैं, जैसे अभी मैंने आप से कहा मोटे मोटे दो मार्ग हैं, डिवोशन और मेडिटेशन, इसको और छोटे छोटे खंडों में बाते हैं, तो हमारे साथ और प्रतेक चक्र के साथ एक मार्ग संबन्दित है, मुलधार चक्र से संबन्दित है कर्मयोग, कुछ लोग हैं बड़े करमठ प्रवत्ति के, हमेशा कुछ ना कुछ करते रहते हैं, आप छोटे बचपन के देखें, किसी बच्चे को हम कहते हैं, ओर एक्टिव चाइल्ड, ह यह बिलकुल अलग प्रकार की साथना है, अपनी इंद्रियों को ज्यादा संबेदन शील बनाना है, मोर सेंस्टिव बनना है हमको, वहतंतर साथना यह एक अलग मार्ग है, तीसरा चक्र मनिपूर चक्र, नाभी के इंद्र भीज़ से हम कहते हैं, मनिपूर, यह हमारा प्रा यह बड़े काम का है, चोथा चक्र, अनाः चक्र, जिसको हम हाइट सेंटर, हिर्दय चक्र भी कहते हैं, वहां से जोड़ा है बक्तियोग, यह बनकुल अलग मार्ग है, ना तो इसमें हठ योग आएगा, ना इसमें कर्म योग आएगा, ना इसमें तंत्र साधना आएगी, इसमें तो स्रद्धा और समर्पन और अपने एहंकार का भी सर्जन आएगा, यह बक्ति का मार्ग है, पांचवा चक्र, विशुद चक्र, कंठ चक्र जिसको कहते हैं, यह ज्यान योग का मार्ग है, अपने विचारों के साक्षी बन जाना है, यह ध्यान की एक अधोत विध ही है, यान मार्ग, यह अलग है, इसका भक्ति से कोई लेन देना नहीं, भगवान की कोई धारना की भी जरूत नहीं, छटवा चक्र है, आज्या चक्र, जिसे तत्री नेत्र कहते हैं, और वहां से संबंदित है, राज योग, यह बिलकुल अलग है, नीचे के पांचों चक् योग, हठी योग, भक्ति योग, ज्यान योग, यह चोटी-चोटी पकडंडी जैसे हैं, सक्रे, कभी कभार को इन पर कोई चलता है, आज्या चक्र से राज योग है, जैसे राजपत होता है, चोड़ा रास्ता, ऐसा है वो, यह सारे मार्ग वहां आकर मिल जाते हैं, और जैसे भी पार, सात्मा चक्र सहस्त्रार, वहां से संबंदित सांख योग, यह बहुत प्रचलित नहीं है, अपने इतिहास में भी कुछ ही नाम आते हैं, जैसे महरशी, अश्टावक्र हैं, राजा जनक हैं, कपिल मुनी हैं, कणार मुनी हैं, एतिहासिक रूप से, आधने क कहते हैं, तुम जागो, बात खतम, कुछ और करना नहीं है, तो यह साथ मार्ग हैं मुख रूप से, तो निश्चित रूप से, अलग-लग लोगों के लिए, अलग-लग मार्ग होंगे, उनकी रुची-रुझान के अनुसार होंगे, जो वक्ति बहुत ज्यादा कार्ग बनेगा, कोई वक्ति देह प्रहान है, बाड़ी ओरियंटेट, करमत किसम का है, हमेशा कुछ करता रहता है, उसके लिए कर्मियोग होगा, तो अलग-लग प्रकार के वक्ति के लिए, अलग-लग प्रकार के गुरु होंगे, तो दूसरा हमको मैच नहीं करता है, इसका कभी नहीं होई, जैसे कि सातो चक्रट जागरिथ होने पर मुक्ष मिलता है, इसका तातफर है क्या है, इसका तात पर यह है, कि सामानता है, हमारे चकर ऐसे हैं, जैसे कि सोई हुए हो, ये बिजलि के वल्ब जल रहे है, इतने सारे लाइट जल रही है, क्योंकि विद्धत अगर मार्ग में कोई अवरोध आ जाए तो ये लाइट काम करना बंद कर देंगे, बुछ जाएंगे, सब कुछ होगा, पूरी मेकनिजम वहाँ है, कैमरा वहाँ रखा है, लेकिन अगर इस तक विद्धुत उर्जा नहीं आ रही तो कैमरा फंक्शन जैस हो जाएगा, कैमरा इस नहीं पहुंचेगा तो ये बेकार हो जाएगे, होते हुए भी नहीं होने जैसे हैं, तो प्रकर्ती ने जो इंतिजाम किया है, हमारे भीतर ये साथ चक्रें, इनके डिफरेंट फंक्शन से हैं, प्रकर्ती का काम चल जाता है, नीचे के दो चक्रों को एक्टिव कर देन इसे, पहला चक्र हमारे शरीर के लिए है, हमारी physiological needs है, भूक लगती है, हमें भोजन चाहिए, प्यास लगी है, पानी चाहिए, सुरक्षा चाहिए, उसका बच्चा इंतिजाम करने लगता है, अब छोटे-छोटे पंशियों के बच्चों को देखें, पशियों के बच्चो तो में अपने शरीर को बचाओ, उसकी रख्चा करो, दूसरा चक्र सेक्स्वालिटी से संबंदित है, चुदा साल की उमर में मनुष्यों में वह विक्सित हो जाता है, और गती रिप्रोडक्शन में सक्षम हो जाता है, तो पहला चक्र था अपने शरीर को बचाने के लिए दूसरा चक्र है अपनी जाती की रख्चा के लिए, इसके पहले कि हमारी बरत्तु हो, हम अपने जैसे कुछ और इंसानों को जगत में छोड़ जाएं, ताकि यह हमारी जाती यह है वंश, निरंतर्ता बनी रहें, तो यह दो चक्र तो प्रकरती हमारे सक्री कर देती, इसमे हम को कुछ नहीं करना पड़ता है, अपने आप हो जाता है, हम पाते हैं कि यह को अमर आते याते हैं, तो हम फिजिकली फुली ग्रोण अप हो गए, 17-18 साल में, सेक्सुल मैचुर्टी आ गई, आपने अपने नहीं हो गई, प्रकरती का काम यहां खतम हो जाता है, बांकी के अगर हम कोशिश करेंगे, साधना करेंगे तो जागरत होंगे, अपने आप नहीं होंगे, तो विशुद्य चक्र की अनाहच चक्र, की आज्या चक्र, की सहस्त्रार, हम कोशिश करेंगे, वहां फोकस करेंगे, उसकी विधी का इस्तिमाल करेंगे, तब वो जागरत होंगे, क्योंकि प्रकर्ति को उनकी कोई विसेश जरुवत नहीं है उसके बिना काम चल रहा है सारे पशुपंची पहले और दूसरे चक्र से जिन्दा है और करोणों साल से उनकी जाती चल रही है कोई प्राबलम नहीं मनुष्च के साथ एक नई इस्थिती बनती है हम पशुओं से भिन्न है हमारे पास कुछ और पोटेंशियल भी है हम सुपर कॉंससनेस को प्राप्त कर सकते है जितने कॉंसस प्रकर्तिन हमको बनाया है हम बहीं पर रुकना जरूरी नहीं है हमारे अंदर बहुत छीपी हुई हिडिन टेलेंट्स है हम चाहें उनको विक्सित करने का मोका हमने दिया तो विक्सित हो जाएंगी और हमने मोका नहीं दिया तो नहीं होंगी कोई वक्ति पेंटर बन सकता है कोई बढ़ा प्रशद्य संगीतकार बन सकता है कोई खुवच्चा डांसर बन सकता है कोई dress designer बन सकता है कोई बड़ा दार्षनिक बन सकता है कोई वैज्ञानिक बन सकता है अगर इसका आउसर मिलेगा और उसकी मेहनत की जाएगी बड़ी साधना करनी पड़ी होगी कोई वैज्ञानिक ऐसे नहीं बन जाता कोई संगीतकार योई नहीं नहीं बन जाता, 40-50 साल 4-5 गंटे रोज साब ना करता है, तब जाके वो प्रसिद्धी पहता है संगीत में, तो जिस प्रकार ये hidden talents हैं, इसी प्रकार हमारे hidden चक्र हैं, हम महनत करेंगे, उस पर उर्जा डालेंगे, तो विक्सित हो जाएंगे, अ जिसको कुंडलनी कहते हैं, वो वहाँ पर पहुंचेगी, तब जाके वो एक्टिव होगे, नहीं तो नहीं होगे, तो ध्यान की विद्धियों के दौरा, तांत्रिक सादनाओं के दौरा, हठयोक के दौरा, राजयोक और सांखयोक के दौरा भी इन चक्रों को विक्सित किय जाता है और जब यह सातों ठीक अलाइनमेंट में आ जाते हैं और सातों खुब अच्छे से फंक्शन कर रहे हैं अपनी परिपूरूंता में तो हमारे भीतर परमानंद घटित होता है और तब हम जीवन मुक्त हो जाते हैं जैसे कि ओसरों के वीविन प्रवचन में समभोग से समाधी तक के जो बाते आती हैं इसका तातवपरे वास्टविक्ता क्या एक क्या है गया कहना चाहते हैं इसमें तेहाई है इसमें लोगोंससम वह बहुत सारे मतमतांत्र हैं बहुत सारे समझ अपने-पनी तालीखाई इसiau इसको समझा है, तो इसका बास्तविक्तातपली क्या है? अभी थोड़ी देर पहले में ने मेंशन किया था कि भगवान शिव ने देवी पारवती को विज्ञान भैरावतंत्र नामग्रंथ में 112 विधियां दी है, उन 112 विधियों में तीन विधियां कामवासना से संबन दे थे, ये भगवान शिव के द्वारा दी गई विधियां, व्यक्ति संबोग के द्वारा भी समाधी तक पहुंच सकता है, हमारे जीवन की कोई भी घटना, कोई भी प्रक्रिया, कोई भी एक्षन हमको ध्यान में डुबा सकती है, भोजन करना भी ध्यान पूर्ण हो सकता है, इस्नान करना भी ध्यान पूर्ण हो सकता है, बाचीत करन तो दुनिया के भिन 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 गुरुऊं ने जीवन की सभी चोटी-चोटी प्रक्रियाओं को ध्यान में गढ़ाइट कर दिया. निश्शी तरूप से सेक्सी बेक महतपून इससा है जितना महतपून साह से, जितनी महतपून भोजाने उस से कम महतपून बहिने, जीवन की सुरुवात ही बहाँ से होती है उसके साथ भी awareness ध्यान जोड़ा जा सकता है यह बात ओशो ने उसमें समझाई है और यह बात ओशो की कोई मौलिक बात नहीं है बगवान शिव पाँचाजार साल पहले यह बात बताके गए है जो विज्ञान भारो तंत्र नामक ग्रंथ में संकलेथ है तो ओशो ने इसको कहा कई लोग किताब के टाइटल से ही confused हो जाते हैं पर मैं कहना चाहूंगा समझो एक किताब है जिसका नाम है बीमारी से स्वास्थ की ओर गरीबी से अमीरी की ओर इसका क्या मतलग हुआ किस चीज के पक्ष में है स्वास्थ के पक्ष में है अमीरी के पक्ष में है गरीबी में तो है हम लेकिन वहां से हमें हटना है बीमारी में तो है वहां से हट के हमें स्वास्थ होने की तरफ जाना है तो यह बीमारी के अगेंश्ट में है किताब और स्वास्त के पक्ष में है किताब का सीरसक ही किलियर करता है बीमारी से स्वास्त की और हम बीमार हैं लेकिन हम स्वास्त भी बन सकते हैं हम गरीब हैं तो हम कोशिस करेंगे तो हम अमीर भी बन सकते हैं यह से ही इस किताब का सीरशख है फ्रम सेक्स टू सुपर कॉंसथनेस। शेक्स में हम है, हमारा जनम ही उसमें हुआ और अर अपर जी रहें लेकिन वहां से पहता हैं बहुत सकते हैं और हम सुपर कॉंसथनेस की तरफ प्रह्म्यृ चेत्ना की तरफ जा कते हैं हम भर्मा तग भी पहुछ सकते हैं सनचेत में जो कहलें काम से राम की और काम से ब्रह्म की और कुछ लोग क्या समझते हैं कि काम सिखा रहे काम थोड़े सिखाएंगे काम तो प्रकरतिन हमको सिखा दिया है तो कोई सिखाने की बात नहीं जैसे कि यह आवरन भेसभुसा है यह कितने माइने रखते हैं धान स्जादना के Лिएे छोटी छोटी चीजे हमारे जीवन में माइने रखते हैं हम छोटे इस इंसान है छोटी-छोटी चीजे माइने रखती हैं और आप पुलिस को देखती हैं ग्ति पहने हुए ह्नोरे चाहर गताrare ड्रीस सब्सक् liaison पहने च्क करना है एक छीवन ही उसा है काम करता था वाइट कलर का पहन पहने दाक्टर्स में उनकी प्रक्रान होता है कि एक दॉक्टर है अधिकल स्थाफ है इसमें कमत फूर्ण भी महत का होता है सबसे पहले हमारे जीवन को प्रभावित करती है और हमारी भीतर रूपांतरन उससे घटिक है एक सीमा के बाद आवश्चक नहीं है एक सीमा के बाद आवश्चक नहीं है तो सुरुवात में ज़रूरी हम सैनिक को बिसे इस प्रकार की ड्रेस पहनाते हैं टाइट कपड़े बेंट कसा हुआ टाइट जूते और हैट लगाए हुए क्यों क्योंकि उसको बहुत एक्टिविटी वाला काम करना है उसको आक्रमन कर किसी पाक कर्मन थोड़ करना है उसको तो सुविकार भाव में मौझ में अनंद में जीना है संति से उसके वस्तर भी आसे हूं जो शान्थ होने मदद्गार हूं अगरन कमफर्टेबल हों रिलेक्स करने वाले हों कम से कम हो मैं देखता हूं भारत में 9 महीने तो घर्मी रहत ठीक उनके ठंडे देश में ठंडिया बना लग जाए, उपर से कोट पहने हैं, पद्धू के मूर्ख तागी, पसीना पसीना हो रहे हैं, कोट पहनने की क्या जरूरत है, तो एक सन्यासी के भी अपनी ड्रेस है, सन्यासी का अपना कोड है, और अलग-अलग रंगों के अलग- भक्ति मार्ग है, हिर्दय प्रधान अनाहचक्र का रंग हरा रंग है, तो जब वो अपने भी तरजाते उने हरा रंग दिखाई देता भक्ति भाव में डूपकर, उनके लिए परमात्मा हरा है, संस्क्रत में भी परमात्मा के लिए एक शब्द है हरी, हरापन, हरी आली, ज जब व्यक्ति संयासी होता है, उसके जीवन में एक शुर्योदय हो रहा है, उनों ने वह रंग चुना, वह भी प्यार रंग है, जैनों ने सफेद रंग चुना, उनका मुख जोड़ देना है, पवित्रता, शुद्धी, सफेद रंग चुना, फिजिक्स के आप याद करेंगे, हाई स्कुल में पढ़ा होगा, आपको पता होगा, सफेद रंग वो रंग होता है, जिस पर प्रकाशकी किरन जब पढ़ती तो सब को लोटा देता है, कुछ भी एब्जार्ब नहीं करता, सारे रंग लोट जाते हैं, ये रिनंशियेशन का त्याग का जैनमुनी बढ़ा त्यागी है, वो स्वेत वस्त्र धारन करेगा, उसमें भी दिगंबर है, उन्होंने वस्त्र ही छोड़ दिया, उतना भी धारन पूरा ही त्याग कर दिया, इसके ठीक विपरीद, कुछ संपरदाय हैं, जो काले रंग का वस्त्र पहनते हैं, ये एक दू मुझे सब स्वीकार है, तो ये एक प्रतीक बन गया, भगवान बुद्ध ने पीला रंग चुना, वो महिपुर चक्र की साधने करा रहे थे, अनापान सतीयोग, सांस आती जाती सांस, वहां पर जो लेक्ती के इंद्रित होगा, वहां उसको पीला रंग दिखाई देगा, भगवान बुद्ध ने त्याग सिखाया, घर परिवार छोड़ के भिक्चु हो जाना है, तो ऐसे ही जासे कोई हरापत्ता सूख जाया और पीला पढ़ जाया, और उसको पेड़ को छोड़ना है, गिर जाना है वहां से, तो उनका प्रतीक बन गया पीला रंग, ठीक इसी अलग अलग रंगों के अपने अपने महत्व हैं, जैसे के जो जुड़े हुए उन लोग को माला धारण करती है, मैंने देखा है, इसका भी कोई मतलब है कि ऐसे ही पहचान की निशानी है, पहचान की निशानी कम हमारे अपनी साधना का सूत्र जादा है, आप माला में देखा है, हमारे सद्गूरु है, तो दिन में कई बार माला अपने दर पढ़ी जाएगी, देख जाएंगे, फिर फिर उनकी यादा जाएगी, यादा जाएगी, तो दूसरों को पहचान बताने के लिए नहीं है, ये तो हमारी अपनी साधना के लिए है, और वो जो एक कुछ भी हो सकती है, भक्ती की विधी अलग होगी, तंत्र की विधी अलग होगी, ज्यानमारगी की अलग होगी, आज्याचक्र की अलग होगी, हठयोगी की अलग होगी, विधी कोई भी हो, भीतर का वह सूत्र, वह धादा, वह साक्षी भाव, उसको पकड़ लो और तुम यहां तक पहुँच जाओगे, केंदर बिंदू में, अपनी मंजिल तक पहुच जाओगे, तो यह उष्णो ने हमको माला दि, उनके प्रति हमारा समर्पन का भाव है, हम उने धारन किये हुए है, यह हमारे नाभी चक्र के पास, या हिर्दे चक्र के पास है, वास्ताव में तो वह हमारी हर्दय में भीतर विराजमान है, तो बाहर उसी का एक प्रतीख है, इसको सिंबालिक काव्यात्मक रूप से समझें, तो भौतिक रूप से मैं नहीं कह रहा हूं कि इसका महत में लेकिन भावनात्मक रूप है, समझो एक यूवती ने एक रुमाल बनाकर अपने इससी को दिया, यह कि रुमाल हो सकता है 10 रुप में मिलता हो लेकिन उसके वाइफरेंट के लिए करोड और रुप रुपय से भी जादा कीमती है, मुझे को इस ने दिया है, वह याद दिलाता रहेगा, तो यह रुमाल बनाट रा नहीं रहा, एक प्रेम का प्रतीख है, उ मुझे बार बार इसमरन आता रहे जब मैं ध्यान करने बैठूं माला पहन के बैठूं मुझे भाव रहेगा कि ओशो मेरे साथ मौझे वो दिन आदा जाएंगी जब एक्च्वली मुझे उनके सामने बैठ के प्रवचन सुनता था आज मैं अपने कमरे में CD प्लेयर पे उनका प्रवचन सुनूंगा यह माला पहन के बैठूंगा शांत होकर मुझे पुन है वही पल रिलिभिंग मैं फिर से वही पल जी दूंगा तो ओशो मेरे लिए विदा नहीं हुए मेरे अभी भी मौझूद है उनकी दिव्य उपस्तिती उनकी डिवाइन प्रिजंस हमेंसा अभी मैं निर्विचार जागरूकता की अवस्था का नाम है थाटलेस अवेरनेस उसका नाम मेडिटेशन है मन में कोई भी विचार ना हो और हम पूरी तरह से सजग हो क्योंकि थाटलेसनेस की अवस्था रात में भी आती है जब सपने बंद हो जाते हैं घंटे दो घंटे के लिए सुसुपती की अवस्था ड्रीमलेस स्लीप लेकिन वहाँ पर अवेरनेस नहीं होती थाटलेसनेस होती है लेकिन अवेरनेस नहीं होती क्या हम जागरुक होकर वैसी अवस्था प्राप्त कर सकते हैं कि मन बिल्कुल चुप हो जाए मोन साइलेंट और हम पूरी तरह सतर्ख हो उन छणों में हम अपने आपको जान देते हैं बहुत सारी विधिया है तो ओशो के द्वारा बनाई गई कुछ विधियों के नाम आपको बताता हूं जो बड़ी काम की हैं आधुनिक योग में एक विधी है डाइनेमिक मेडिटेशन या सक्री ध्यान दूसरी है कुंडलनी ध्यान तीसरी है नाध ब्रह्म्य ध्यान और कि बहुत सारी विधिया है ऑशो की किताब है ओशो ध्यान योग आप उसे पढ़ सकती है सुन सकती है मैं आपको इसमें यही बता दूं कि ओशो की सारे आडियो और वीडियो प्रवचन और सारी किताबहें आनलाइन फ्री आफचार्ज उपलब्द हैं तो आप ओशोव की वेब साइट से सारी आड्यू डाउनलोड कर सकती हैं ओrovavor की वेब साइट से सारी कितावें हिंनकी णंती 680 से अधिय उनको डाउनलोड कर सकती हैं और अभरो के सारे वीडियो वे भी आनलाइन उपलब्द हैं तो कोई भी विक्ति ओशोकी किताब ध्यान योग पढ़ सकता है और भी किताब एक ध्यान सूत्र किताब है बहुत अच्छी एक किताब है ध्यान दर्शन भक्ति को उपर भी ओशोकी बहुत सी किताब हैं उसमें एक है पर दूसरी है नारदमुनी के भक्ति सूत्र पर उसका नाम भक्ति सूत्र है तो ध्यान और भक्ति इन दो के मारगों पर चलने के लिए इन से आप को विधिया मिल जाएंगी कैसे जैसे कि आपने नेपाल में भी इसके लिए कुछ-कुछ यहां पे मतलब आश्रम जैसा या ध सबसे पहले में गया था इलाम में एक जगह है हरकटे, कुप सुंदर परवती इस्थल है, गर्मी में भी ठंडा रहता है, वहाँ पर एक चोटाश आश्रम बना हुआ है, वहाँ पर एक ध्यान शिविल्लिया, उसके बाद में आया चितवन, चितवन में सो रहा नाम का इक गा परिवार नहीं एक आश्रम बनाया हुआ है, वहाँ पर एक सप्ता का कारीक्रम वहाँ हुआ हुआ, अभी मैं काठमांडू आया हूँ, और आज मुझे भारत बापिस लोटना है, लगवक्षे महिने बाद में पुना है बापिस आऊँगा, तो बहुत सारी जगों पर आप भी अनलाइन देता हूँ, और हमारे WhatsApp ग्रूप है, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, मेरा नंबर मैं बोल दे रहा हूँ, कोई मित्र चाहें तो नोट कलें, मेरा नंबर इंडिया का कोड लगेगा, 0091, उसके बाद 70-273-273-72, हिंदी मैं बोल दे रहा हूँ, तु क्या बोलते हैं, शक्तिपात वगेरा इसको भी सुना हुआ है, तो इसको कैसे समझ सकते हैं, शक्तिपात करते थे, बाद में उनों उसको है छोड़ दिया, और उनों कहा कि मैं एक बहतर तर्की दूसरी विधी खोज रहा हूँ, जो इससे ज्यादा साफ्ट हो, क्योंकि शक साइड एफेक्ट होते हैं, ठीक ऐसी मेडिटेशन की विधियों के भी कुछ साइड एफेक्ट होते हैं, तो शक्तिपात में एक मुश्कली है थी, कि जिस व्यक्ति को शक्ति दी है, वह एक प्रकार की मानसिक गुलामी महसूस करने लगता है, जो कि अच्छी बात नहीं है, वह डिपेंडेंट हो जाता है, ओशो नहीं चाहते कोई उनको पर डिपेंडेंट हो, तो बाद में उन्होंने दूसरी विधिखोजी, जिससे ज़्यादा अच्छी थी, ज्यादा प्रभावसाली और सामूहिक रूप से की जा सके, शक्तिपात एक लगती पर करना होता है, तो बहुत बड़े गुपे कैसे करें, तो ओशो ने प्रवचन देने की ऐसी शैली अपनाई, जिसमें धीरे धीरे बुलते हैं, रुक रुक कर, बीच बीच में पाज आता है, और उसमें वहीं घटना घटती है, जो शक्तिपात में घटती है, एक धक्त बैठके सुन रहा ह है कि सद्गुरु क्या कह रहे हैं, कि बीच में गया है, एक वाक के खतम हो गया, अब दूसरा क्या आएगा हमको पता नहीं, हम इंतजार कर रहे हैं, हम पूरी तर है सजग हैं, अभी तर सब बिचार बंद हो गए, हम इंतजार में, प्रतिक्छा में क्या कहेंगे, फिर उन क्योंकि उसमें दो जो अनिवारी तत्व हैं, ध्यान के, अवेरनेस एंड थाटलेस्नेस, वो दोनों घट रहे हैं, तो शक्ति बात की विधी उन्होंने इस विख्यासी में छोड़ दी थी, उसको बात फिर उन्होंने नहीं किया, उन्होंने इस विधी का उपियोग किया, जैसे कि माला की बात हम लोग कर रहे थे, तो माला धारन की भी ऐसा कोई इसका बीधी है, या जो भी इसको चाहे पहन सकते हैं, या इसमें लगने वाले, जुणने वाले, मतलब इसका कैसा बीधी है समगर में? देखिए, किसी के मन में अगर हिर्दय में ओशो के परतिस रद्धा की भावना आ गई है, और साथना के इस मार्क पर ध्यान में भक्ती में डूबने का संकल्प जागा है, तो यह माला पहनना आपके संकल्प को और सगन और मजबूत करेगा, इट विल भी ए रिमाइंडर पर फारियो, कई बार तो दूसरे लोग आप दिलाएंगे, आप दूल गएंगे तो कहेंगे, किस की माला पहनी हो, आपको अचानक यादा आजाएगा है, कि मैं एक साधीका हूं, मैं एक ध्यानी एक भक्त बनने की मैंने संकल्प किया है, वह मुझे पूरा करना है, अगर ह आपके विलबावर, आपका संकल्प कि मुझे साधना करनी है, जैसे कि यह धारन कप करते हैं, इसको खोलना होगा कि ऐसी लगा, हर जस्ते कि कोई साधी सुदा लोग होते हैं, मतलब इसको हर टाइम में लगा सकते हैं, कि इसका भी कोई टाइम होता है, हम इसको रिक्मेंट करते हैं कि जब आप अपने घर में ध्यान करने बैठें प्रवचन सुनने बैठें या कहीं ध्यान के इंद्र में या आश्रम में ध्यान करने निकली जाएं उस समय माला पहनी है जोवीज खंटे पहनने की सलाय हम नहीं देते केवल सादना काल में ताकि उसका एक एक एस्सोशियेशन बन जाएं समझे आपने इस नान करने लगी आपको पता है अप ध्यान करने जा रहे हैं इसके वाद पर आपने एक खास प्रकार के वस्तर पहने समझे आपको सफेद वस शान्त होके बैठ गई अपने कमरे में धीरे धीरे क्या होगा इन सारी चीजों के एस्सोशियेशन बनने लगेगा जहां आम इस नानागार में गए वहीं हमको ध्यान पूर्ण हम होने लगे जहां कपड़े पहन रहे हैं वहीं हमको पता हैं कहां जा रहे हैं किस दिशा में आगे जा रहे हैं वो खुष्भू उस कमरे की ध्यानकक्ष की किसी को अगर वत्तियत पसंद आती किसी कुछ और अपने ओशों की तश्वीर के सामने से माला उठाई गले में धारन की आधामरी तोशों की तश्वीर की तरफ देखा उनकी आख में आखने डाली और वो बहा ध्यानका किसी इश्वर की माननता से कोई संबंद नहीं कोई भी कर सकता है चोट-छोटे भच्चे भी कई ले लेते हैं मदे लोग तो लेते ही अपनी वरजी से इसे दिन में काम काजमी को जाते went back को अज emerOn कि उस समय नहीं करिए क्योंकि उससे क्या होगा कि जो माला के साथ ध्यान का जो association बनना था वो नहीं बनेगा समझे आप कहीं काम कर रही हो आपको किसी से नहराजगी हो गई हो आप गुछ्से में और टेंशन में भी है और माला भी पहने है तो जो association बनना था सांत बैठके ध्यान पूर्ण हो के माला पहनना वो नहीं बनेगा एक आदमी बैपारी है दुकान में बैठा जूट भी बोल रहा है उसको बोलना ही पड़ेगा अब वो माला पहन के जूट बोल रहा है अच्छी बात नहीं है नहीं जब आप कुछ नहीं कर बैमाइनी भी कर रहे है रिष्वत भी ले रहे हैं और कुछ सा भी हो रहे हैं टेंशन में भी हैं डंटपट भी कर रहे हैं फिर वो association नहीं बनेगा उसका अपमान हो जाएगा अंत में क्या यह समग्र बात को लेकर आंत में क्या आप कहना चाहनेंगे जो तेलिविजन बैते हैं और सरल्सब्दों में इसको कह दूँ होश और प्रेम देखें आप कितने होश पूर्ण है क्या और जादा होश पूर्ण हो सकते हैं होके देखें िश्चतरुफ से हो सकते हैं धीरे धीरे आपके जीवन में प्रेम का और होश का विकास हो तो आपके भी तरिक loving consciousness ग्रोथ करने लगेगी और आप पाएंगे धीरे धीरे आप spiritualism के dimension में प्रवेश कर गए बस यही छोटा सा संदेश आपको देना चाहता हूँ पुनहे इस मरण दिला दू मेरा phone number 0091-70273-27372 आप इस पर मुझे whatsapp पर message भेज दीजिए अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं हमारे online कारिक्रम महिने में दो बार चलते हैं alternate week एक एक खपते के लिए आप उसमें जुड़न कर सकते हैं अपने घर बैठे ध्यान कर सकते हैं सीख सकते हैं हमारे offline कारिक्रम जो जगे जगे पर होते हैं उनकी सूचना भी आपको समय समय पर मिलती रहेगी हमारी website Osho Fragrance है आप वहाँ भी join कर सकते हैं और हमारी mobile app वह है आप डाउनलोड कर सकते हैं उससे भी आपकी सारे सूचना समय समय पर मिलती रहेगी उसका नाम है O Meditate O Meditate O Meditate Single Word आप ये mobile app डाउनलोड कर लीजे आप हमारे साथ हमेशा संपर्क में रह सकते हैं बहुत बहुत खुशी हुई आपके स्टूडियो में आकर ये आपकी महत पुने समय और समबाद के लिए आपको धन्यवाद है मैं चीज और चाहता हूं आप सन्यास के वारे में माला के वार अपको यही पर माला पहना देता हूं ठीक है और आपका एक नया नाम भी जो आपको याप जलाता रहेगा माला के साथ एक नया नाम भी आपको देता हूँ आपका नाम है मायोग भक्ति आपने आपको इसी नाम से जानिए और सब लोगों को पता दीजे इसी नाम से आपको पोकार है और आपके नाम में पूरी अध्यात्म साथना का राज सिक्रेट छुपा हुआ है योग और भक्ति योग में हम कुछ करते हैं भक्ति में हम अपने भीतर के उस सदभावना में दूपते हैं योग यानि ध्यान, मेडिटेशन, भक्ति यानि डिवोशन ओशो कहते हैं सन्यास के पंची के ये दो पंखें जिनके साहरेवय अध्यात्म के आकाश में उड़ता है होश और प्रेव, भावना और चेतना इन दोनों को निखारना है और याए हम सब कर सकते हैं और हम एक दिन अवश उस परम बंजल तक ब्रह्म क्यान तक पहुंच जाते हैं बहुत-बहुत धन्यवाद आपको धन्यवाद जी आपको भी दश्मेरल हमी भक्ति संबाद मरहे का छू राजा हमीले बिस्स करी स्वामी शैलेंद्र सरसुती जी संगा अध्यात्मिक धार्म भक्ति संबाद झाल झालकू हमी्ड़ो जी दॉतक बंगिवाद एल。